Hello everybody, welcome back to my channel Niraj. सबसे पहले बताइए मुझे कि आपका पेपर कैसा हुआ। पेपर बहुत ही ईजी आया है, मैंने क्वेश्चंस देखे, आपके बच्चों ने भेजे मुझे कि मैम ये क्वेश्चंस आए हैं, तो मैं कोशिश कर रही हूँ कि आपके वो सारे क्वेश्चंस आपसे शेयर कर दूँ जो क्वेश्चन इस बार एग्जाम में आए हैं, और इसी पैटर्न पे आपके एग्जाम पे 2025 में भी आपके क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है आपका, देखिए कह रहे हैं कि टू बोन्स होती हैं can be connected to each other by another type of connection tissue is called. तो आपको बताता है कनेक्टिव टिश्यू is called. तो मैंने अभी आप सब सुबह मैंने एक वीडियो डाली थी, तो उसमें लिगामेंट और टेंडन के बारे में मैंने आपको बताया था। टेंडन का उसमें दे रखा था कि मसल टू बोन कनेक्शन होता है, जो कि आपका 2023 में क्वेश्चन पूछा था, और अब की बार उन्होंने बोन टू बोन कनेक्शन पूछ लिया। तो मैंने ऑलरेडी आपको सुबह जो डाली है सुबह वीडियो, उसमें बताया था कि ligament bone to bone connection होता है, ठीक है। तो आपका लिगामेंट इसमें आंसर सही हो जाएगा, आप लोग चेक कर लेना एक बार। फिर the flexibility in a plant is due to, flexibility क्यों आती है प्लांट में वो आपको बतानी है। तो वो किसकी वजह से आती है, कॉलेनकाइमा की वजह से आती है। टिश्यूज़ होते हैं ये आपके परमानेंट टिश्यू और आपके मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज़, तो उसमें ये दे रखा है। Light enter the eye through, तो वो कॉर्निया से एंटर करती है। नेक्स्ट वन देखिए, सिंगल पेरेंट जो रिप्रोड्यूस करते हैं कैसे, वो सेक्सुअल रिप्रोड्यूस करते हैं। फिर physical change in the body, वो क्या कहता है, decrease in height, physical change नहीं होता, ठीक है, in the body at puberty. First trophic level of food chain is composed of, तो फर्स्ट ट्रॉपिकल लेवल होता है वो किसमें होता है, हर्बीवोर्स और ऑक्टो ऑटोट्रॉफ्स। ऑटोट्रॉफ्स मतलब ऑटोट्रॉफ्स का मतलब हो गया प्रोड्यूसर, जो आपके प्रोड्यूसर होते हैं वो आपका आंसर हो जाएगा। तो ऑटोट्रॉफ आपका आंसर सही है, ये वाला आंसर सही है आपका, ठीक है। डिजीज़ नॉट सेक्सुअली ट्रांसमिटेड, कौन से डिजीज़ सेक्सुअली ट्रांसमिटेड नहीं होती है, तो आपका वो है hepatitis A. Growth hormone is present, तो साइटोसिन आपका ग्रोथ हार्मोन प्रेजेंट होता है प्लांट में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 9 कह रहे हैं आपसे कि deoxygenated blood comes from the body to the, तो वो राइट आर्ट्रियम आपका आंसर सही हो जाएगा। For human population the age pyramid होते हैं generally shows age distribution of male and female का एज डिस्ट्रीब्यूशन होता है, उसकी वजह से हम ह्यूमन पॉपुलेशन चेक करते हैं। फिर देखिए enzyme in plants is responsible for, तो वो वाटर के लिए होता है। Enzyme xylem in plants is responsible for, तो जाइलम जो पानी होता है उसको ट्रांसपोर्ट कर रहा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लॉस और पुअर विजन होता है किसकी वजह से होता है, डेफिशिएंसी की, विटामिन ए की वजह से होता है वो, ठीक है। ये सारे आपके आंसर्स हैं। Person with A B O blood group उसके पास में होगा, यूनिवर्सल रेसिपिएंट होता है वो, किस लिए रेसिपिएंट होता है, तो उसके पास में ए और बी एंटीजन होंगे और कोई भी एंटीबॉडी नहीं होगी, ठीक है। और देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका, कह रहे हैं जो पी वेव होती है ईसीजी में, जो इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ आपका बनता है, तो उसमें जो पी वेव होती है वो कैसा होता है आपका, देखिए ऐसा होता है, ऐसे कुछ जाती है, ये आपकी वेव्स बनती हैं, ठीक है। यहाँ पे टी वेव होती है, ये पी वेव होती है, ये Q R X, Q R S, ये आपकी वेव होती है। तो ये कॉम्प्लेक्स वेव कहलाती है क्यू आर एस, और पी वेव आपकी डीपोलराइजेशन ऑफ आर्ट्रिया कहलाती है, और ये आपकी रिपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल कहलाती है टी वेव, ठीक है। तो आपका ऑप्शन पी वेव रिप्रेजेंट करती है क्या, डीपोलराइजेशन ऑफ आर्ट्रिया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, node of Ranvier is found in. तो ये क्वेश्चन लास्ट ईयर भी आपसे पूछा गया था कि जो नोड ऑफ रेनवियर होते हैं वो कहाँ प्रेजेंट होते हैं, तो वो आपकी नर्व सेल्स में होते हैं, याद रखना है आपको, ठीक है। ये लास्ट ईयर क्वेश्चन भी था, ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का क्वेश्चन भी था ये, ठीक है। और ट्वेंटी फोर में दोबारा से पूछ लिया, देख लिया आपने, रिपीट हुए questions. The chemical substances produced by some microbes which can kill और relate retard the growth of other microbes are called antibiotics. Next question देखिए, cell membrane does not possess, तो न्यूक्लिक एसिड को पजेस नहीं करती है हमारी सेल मेम्ब्रेन। फिर देखिए, cell organelle found in prokaryotic cell is, तो वो राइबोसोम होते हैं आपकी, जो प्रोकैरियोटिक सेल में क्या है प्रेजेंट होती है। आपकी यूकैरियोटिक सेल में प्रेजेंट होती है, यूकैरियोटिक सेल में आपकी क्या होती है, एटी एस टाइप होती है, और प्रोकैरियोटिक में seventy S type ribosome present होते हैं आपके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नाइनटीन कह रहे हैं आपसे कि which one of the following is not a male accessory gland, तो वो एम्पुला होता है, मेल एसेसरी ग्लैंड नहीं है, जिसमें जैसे एम्पुला आपका क्या है, फेलोपियन ट्यूब का पार्ट है, तो इसलिए मेल नहीं है, वो फीमेल है। The edible part of coconut is endosperm होता है। Tetanus is caused by Clostridium tetani से आपका टिटनस कॉज होता है। फिर हिस्टोन प्रोटीन होते हैं, वो कैसे होते हैं, बेसिक और पॉजिटिव चार्ज होते हैं। क्यों बेसिक होते हैं, क्योंकि आपका जो डीएनए होता है बेटा, डीएनए वो आपका एसिडिक होता है, एसिडिक और नेगेटिवली चार्ज होता है वो, ठीक है, डीएनए। तो इसलिए हिस्टोन जो प्रोटीन्स होते हैं वो बेसिक होते हैं और पॉजिटिव चार्ज होते हैं, याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है नेक्स्ट टाइम कि डीएनए कैसा होता है। तो Turner syndrome result due to Turner syndrome किस लिए होता है, तो वहाँ पे loss of an X chromosome होता है, जिसे हम एक्स ओ कंडीशन भी बोलते हैं, और प्लस फोर्टी फोर आपके ऑटोसोम्स होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, viruses that affect bacteria known as, तो जो वायरस अफेक्ट करते हैं बैक्टीरिया को उन्हें बैक्टीरियोफेज बोलते हैं। ये बैक्टीरिया की तरह भी काम करता है हमारे, आपने पढ़ा होगा मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में। फिर देखिए <clears throat> द प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन क्या होते हैं आपकी बोन मैरो और थाइमस। अगर उसमें से बोन मैरो आपका ऑप्शन हो या फिर थाइमस आपका ऑप्शन हो तो ये ऑप्शन सही हो जाएंगे। बाकी आपके स्प्लीन भी होते हैं और आपकी कुछ नोड्स भी होते हैं, तो वो आपके सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन्स होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ट्वेंटी सिक्स कह रहे हैं आपसे कि ह्यूमन जो एच आई वी वायरस होता है, human immunodeficiency virus is member of a group virus called, तो इसको हम रेट्रोवायरस बोलते हैं और ये सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए पाया जाता है इसमें, आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट वन है आपसे कह रहे हैं कि जो ह्यूमोरल इम्यून रेस्पॉन्स होता है इज़ मीडिएटेड बाय किससे होता है, तो वो बी लिम्फोसाइट से होता है, ह्यूमोरल। और आपका अगर सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी पूछता है आपसे तो वो टी लिम्फोसाइट से आपको लगाना था। अगर ये बी लिम्फोसाइट उसमें था ऑप्शन तो आप बी सेल्स भी बोल सकता है आपसे, टी सेल्स भी बोल सकता है। अगर ऐसा कुछ ऑप्शन था तो आपका बी वाला सही है। Disease not transmitted through food और वाटर, उनमें से कौन सी डिजीज़ थी है जो पानी और पानी और खाने से नहीं फैलती है? तो निमोनिया एक ऐसा डिजीज़ है, मतलब बैक्टीरियल डिजीज़ है ये, तो ये ड्रॉपलेट से फैलता है बेटा। जैसे कहीं ने छींक मार दी किसी ने तो आ, कहीं पे किसी के बुक्स पे गिर गई या फिर किसी के इवन पेन पे गिर गई या फ़ोन पे गिर गई, तो उसका अगर आप यूज़ कर रहे हो, यूज़ कर रहे हो चीज़ों का, जैसे ऑलरेडी किसी इंसान को निमोनिया है और आपकी उसकी चीज़ को यूज़ कर रहे हो तो आपको भी निमोनिया से इन्फेक्टेड आप भी हो जाओगे, ठीक है। तो वो ड्रॉपलेट से होती है, ना कि फूड और वाटर, कंटेमिनेटेड फूड और वाटर से नहीं होती है, ठीक है। तो मलेरिया कॉज बाय आपको सभी को पता है मलेरिया किससे कॉज होती है, हमारी प्रोटोजोआ से कॉज होती है। आपको सभी को डिजीज़ याद रखनी है कि हमारी जो टाइफाइड डिजीज़ है वो बैक्टीरियल डिजीज़ है, बैक्टीरिया से कॉज होती है। निमोनिया बैक्टीरिया से होती है, टिटनस बैक्टीरिया से होती है, बहुत सारी डिजीज़ हैं जो बैक्टीरिया से कॉज करती हैं। प्रोटोजोअन डिजीज़ है वो क्या है हमारी मलेरिया से कॉज होती है। और एक और मैंने आपको बताया था फलेरिया, जैसे मलेरिया है वैसे ही फलेरिया होता है। फलेरिया वो हमारा हेलमिन्थीस से होता है, हेलमिन्थीस। हेलमिन्थीस का नाम क्या है? बुचेरिया, बुचेरिया से अफेक्टेड होते हैं हम। इसमें होता क्या है, इसको हम एलिफेंटाइसिस भी बोलते हैं और इसको हम हिंदी में हाथी पाँव भी बोलते हैं अगर आप इससे फैमिलियर हो तो। और इसे बुचेरियल डिजीज़ भी बोलते हैं क्योंकि ये बुचेरिया से फैलता है इसलिए। और मच्छर कौन सा होता है इसमें? क्यूलेक्स मच्छर होता है, मादा क्यूलेक्स, ठीक है, जो अफेक्ट करता है हमारे फलेरिया को, ठीक है। तो जो इंडियन आर्मी होती है ना बेटा, उसमें क्या होता है, मिलिट्री वाले जो लोग होते हैं, इवन शायद मुझे नहीं पता लेकिन मेरे फादर मिलिट्री में हैं, तो वो बोलते थे कि बेटा हर साल हमारा चेकअप होता था कि आप फलेरिया से अफेक्टेड तो नहीं हो, क्योंकि फलेरिया आपका ऐसा डिजीज़ है जो आपको सालों बाद पता चलता है, वो तुरंत उसकी डायग्नोस्टिक जो होती हैं चीज़ें, ट्रीटमेंट वो नहीं है, डायग्नोस नहीं कर पाते हो आप तुरंत उसे, आ, बहुत दिनों में वो आपको ऐसा दिखाता है। तो इसलिए उनका हर साल चेकअप होता था फलेरिया का कि आपको किसी को, किसी भी आर्मी पर्सन को फलेरिया तो नहीं था है या फिर। तो अभी चेकअप नहीं कराते पापा क्योंकि घर पे आ चुके हैं इसलिए, लेकिन पहले बहुत चेकअप होते थे पापा के फलेरिया के, तो डेफिनेटली होना ही होना है हर साल। तो इसलिए फलेरिया बहुत ज़्यादा घातक बीमारी है, आपने देखी होगी पिक्चर एन सी ई आर टी में। नेक्स्ट वन देखिए, कह रहे हैं आपसे जो मेल स्टेरिलाइजेशन होता है इज़ ऑल्सो नोन एज, तो उसको वेसेक्टोमी बोलते हैं, फीमेल को हम ट्यूबेक्टोमी बोलते हैं। वेसेक्टोमी क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसमें हम क्या पुरुष नसबंदी बोलते हैं हिंदी में इसको। तो इसमें करते क्या है बेटा, जो वेसेक्टोमी होती है मतलब वास डिफरेंस होता है मेल का, उसको कट कर देते हैं और छोटा सा पीस निकाल देते हैं, उसे टाइप कर देते हैं अच्छे से, जिससे कि जो हमारे स्पर्म है वो हमारे यूरेथ्रा से होकर पेनिस में, पेनिस में ना आ पाए और पेनिस से वजाइनल के थ्रू रिप्रोडक्शन ना हो पाए, ठीक है। और हमारा जो ट्यूबेक्टोमी होता है उसमें क्या करते हैं हम, फेलोपियन ट्यूब आपकी ओविडक्ट भी बोलते हैं उसको, तो उसको थोड़ा सा पार्ट कट करते हैं उसका और रिमूव कर देते हैं हल्का सा पार्ट, और उसे टाइटली टाई कर देते हैं जिससे कि जो ओवम है वो बाहर ना आ पाए मतलब एम्पुलरी इस्थमिक जंक्शन पे ना आ पाएँ और वहाँ पे कोई मीटिंग ना हो, और मीटिंग ना हो जायगोट ना बने, और जायगोट ना हो तो हमारा जो आ, क्या है यूट्रस उसमें इम्प्लांट ना हो पाए, ठीक है, याद रखना है। Corpus luteum secretes large amount of, तो वो प्रोजेस्ट्रॉन करता है जो मेंटेनेंस करता है एंडोमेट्रियम लाइनिंग को। और अगर जो पीरियड्स जब आते हैं आ, किसी भी लेडी को मेंस्ट्रुअल साइकिल जब होती है तो हमारा प्रोजेस्ट्रॉन होता है वो डिक्रीज़ हो जाता है, इसीलिए जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है वो बिगिन हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, essential proteins and lipids required for cell membrane, तो वो आपके क्या होते हैं, ई आर होते हैं, जिसे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बोलते हैं। और इसमें एस ई आर भी होता है, आर ई आर होता है। आर ई आर वो होता है जिसमें राइबोसोम का फॉर्मेशन होता है, बेसिकली प्रोटीन्स का फॉर्मेशन होता है। और जो एस ई आर होता है उसमें लिपिड्स बनते हैं आपके और प्रोटीन्स का भी फॉर्मेशन होता है, ठीक है। अगर आपने आर ई आर उसमें ऑप्शन दे रखा हो, सिर्फ ई आर मतलब एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दे रखा हो, तो आप ई आर पी लगाओगे। इन अगर आर इन केस आपको दे रखा हो एस ई आर और आर ई आर, तो आपको ये प्रोटीन और लिपिड वाला जो चीज़ है ना, ये आपको एस ई आर में टिक करना था अगर ऑप्शन ऐसा होगा तो, ठीक है, क्योंकि ये लास्ट ईयर क्वेश्चन है, लास्ट ईयर क्वेश्चन में बेटा ये पूछा गया था आपसे। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के दो क्वेश्चन पूछ लिए उन्होंने। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका cell word coined by, cell word किसने कॉइन किया था? सबसे पहले रॉबर्ट हुक थे, उन्होंने डेड सेल को इन्वेंट किया था, मतलब सबसे पहले खोजा था डेड सेल। और फिर ए बी ल्यूवेनहॉक आपने पढ़ा होगा, एंटीनो एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक, जिन्होंने लिविंग सेल को डिस्कवर किया था। तो सबसे पहले सेल को बेसिकली सबसे पहले सेल को तो रॉबर्ट हुक ने ही किया था, जिन्होंने कॉर्क का एक वो लिया था लकड़ी, उसमें सेल बताया था कि सेल, इसको सेल बोलते हैं, ठीक है। तो उन्होंने डेड सेल को इन्वेंट किया था या फिर खोजा था, जो भी आप बोल सकते हो। तो सेल का नाम किसने दिया था? रॉबर्ट हुक ने दिया था। अगर आपका ऑप्शन नहीं होगा तो आपने डेफिनेटली लगाया होगा। Antibody present in colostrum, colostrum सभी को पता है, क्लोस्ट्रम में एंटीबॉडी जो प्रेजेंट होती हैं, जो क्लोस्ट्रम क्या होता है, जो फर्स्ट फीडिंग जब कराती है फीमेल, जो मदर होती है वो अपने बेबी को, तो उसको क्लोस्ट्रम बोलते हैं। वो कुछ येलोइश सा फ्लूइड होता है जो हमारे ब्रेस्ट रीजन से निकलता है, जब फर्स्ट फीडिंग कराते हैं बेबी को मदर, तब निकलता है। तो उसमें एंटीबॉडी ए पाया जाता है आपका, ठीक है, ऐसे याद रख सकते हो। एलर्जिक रिएक्शंस होती हैं कुछ, उसमें एंटीबॉडी ई पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एडिबल ग्राउंड स्टेम क्या कौन सी होती है? तो एडिबल जो ग्राउंड स्टेम होती है वो पटेटो होती है। पटेटो एक ग्राउंड स्टेम है, मतलब स्टेम है, तना है, ना कि रूट है, ठीक है। तो पटेटो आपका ऑप्शन सही होगा, अगर ये ऑप्शन है आपका तो आपने लगा दिया होगा। Next question, enzyme that break down lactose, इनमें से कौन सा एंजाइम है जो लैक्टोज ब्रेक डाउन करता है? तो वो लैक्टेज होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जो हार्मोन होते हैं stimulate the production of pancreatic juice and bicarbonate, तो ये आपका एक्स्ट्रा क्वेश्चन डाल दिया उन्होंने इस बार, क्योंकि syllabus के अकॉर्डिंग तो डाइजेशन और एब्जॉर्प्शन चैप्टर था ही नहीं, लेकिन ये आपका पूछ लिया उन्होंने क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें एक लास्ट ईयर माल्टोज का भी पूछा था कि माल्टोज किससे ब्रेकडाउन होता है, तो माल्टेज से होता है माल्टोज एंजाइम, ठीक है। Not a function of the skeletal system, skeletal system का कौन सा फंक्शन नहीं होता है, तो स्केलेटल सिस्टम क्या होता है आपका हड्डियों का ढांचा, जिसे हम कंकाल तंत्र बोलते हैं, आपने पढ़ा होगा हिंदी में तो। तो कंकाल तंत्र क्या होता है बेटा, आपका आरबीसी प्रोडक्शन होता है, क्योंकि आपका जो बोन मेरो होता है वो आपकी हड्डियों के बीच में होता है, बिल्कुल ब्लैक ब्लैक सा आपने देखा होगा, तो उसे हम क्या बोलते हैं, हड्डियों को जब तोड़ेंगे आप और कुछ ब्लैक ब्राउन सा सब्सटेंस होता है अंदर, उसको बोन मेरो बोलते हैं, हड्डियों के अंदर होता है वो। तो आपकी बोन मेरो से क्या होता है, प्रोडक्शन होता है आरबीसीज का। तो ऑब्वियसली बात, अगर आपके ऑप्शन में आरबीसीज का प्रोडक्शन दे रखा होगा या फिर एरिथ्रोसाइट का प्रोडक्शन दे रखा होगा स्केलेटल सिस्टम से तो होता है, लेकिन इसमें पूछा है नॉट अ फंक्शन, तो नॉट अ फंक्शन क्या होता है, बॉडी हीट प्रोड्यूस नहीं करता हमारा स्केलेटल सिस्टम, मतलब कंकाल तंत्र, वो हमारी मसल होती हैं, जो पेशियाँ होती हैं वो प्रोड्यूस करती हैं बॉडी हीट, ठीक है। तो आपका ये ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये दो लास्ट क्वेश्चन लगे हैं आपके, कह रहे हैं amoeba acquires its food through the process of, तो अमीबा एक्वायर करता है फूड को, तो वो एंडोसाइटोसिस के थ्रू एक्वायर करता है, ठीक है। फिर देखिए movement of water molecule through, through क्या है, a selectable permeable movement of water molecule through a selectable permeable membrane, इसको क्या बोलते हैं, वो उसको ऑस्मोसिस बोलते हैं। उसमें कुछ सिलेक्टेबल परमेबल मेम्ब्रेन होती हैं, प्रोटीन्स होती हैं, उनको सिलेक्ट करके बाहर ले जाना जाता है, जैसे हम मेम्ब्रेन के थ्रू ले जाते हैं, तो उसको ऑस्मोसिस प्रोसेस बोलते हैं। ये कुछ क्वेश्चंस थे जो मैंने आपसे शेयर कर दिए हैं, जो आपकी बायोलॉजी में पूछे गए हैं। और बाकी क्वेश्चंस हैं आपके पास में, आम, आपके क्वेश्चंस को दूसरी वीडियो में डाल सकूँ पार्ट टू कि आपके कौन से कौन से क्वेश्चंस और आए थे। इंग्लिश में हो इंग्लिश में भेजना, नर्सिंग एप्टीट्यूड के हों आपके पास, आपको याद हो, मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन आपको पता है पेपर तो मिलता नहीं है, तो आपको याद हो तो वो मुझे भेजना और मैं आपको जल्दी से उनका आंसर बताने की कोशिश करूँगी। Okay, bye.